बिस्मिल्लाहिर्रह्मानुरहीम अस्सलाम अलेकुम वेलकम टू हेविन्स किचिन बाइ जननत उसामा आज जो मैं रेसिपी आप लोग के साथ शेयर करने जारी हूँ वो है भिंडी गोश्ट भिंडी गोश्ट के लिए देख लेते हैं बहुत थोड़ा सा साथ में ये में पास आदा किलो बॉयल्ट मटन है और ये मेरे पास एक टेबल स्पून जो है वो गार्लिक पेस है आदा जो है वो चमच मैंने मटन बॉयल करते वक डालिया था और बाकी का आदा मैं या पे अभी इस्तमाल करूंगी साथ में एक बड़ी प्यास लंबी कटी हुई है तीन अदर टेमाटर का पेस्ट है ये यखनी है जो इसकी मटन की बॉयल करते वक निकली थी साथ में तीन से चार अदर हरी मर्चे है मसालों में मेरे पास एक चाई का चमच जीरा है और आदा चाई का चमच भुना हुआ कुटा हुआ धनिया है आदा चाई का चमच हल्दी है आदा चाई का चमच नमक है आदा इसलिए क्योंके मैंने आदा जो है मटन उबालते हुआ डाल लिया था साथ में एक चाई का चमच धनिया पाउडर है एक चाय का चमच लाल मर्च और आधी चाय का चमच गरम मसाला है जो जो के हम अंदर भी डालेंगे और थोड़ा सा उपर आधा कर्प्रिंकलिंग में भी डालेंगे तो चलते हैं Uhrin कोकिंग की तरफ अब मैłęँ कोकर में थोड़ा सा औल ले लिया है तक्रीबन आदा कप पूरा आदा कपनी लिया है और इसको जो है वो मैंने इसमें प्यास शामिल कर दी है अब आप देख सकते हैं कि अनियन गोल्डन ब्राउन हो चुके हैं अब मैं स्टेच पे गार्लिक पेश शामिल कर दूँगी साथ ही इसमें हम टेमाटर शामिल कर देंगे साथ ही इसमें हम जीरा और धनिया शामिल कर देंगे और इसको अच्छे तरीके से कोखोने देंगे अब जैसे ही यह मसाला भुनने लगेगा हम अपने मसाले शामिल कर देंगे जिसमें शामिल है नमक और हल्दी गरम मसाला लाल मिर्च पाउडर और धनिया पाउडर और इसको अच्छे तरीके से और मजीद बूल लेंगे और साथ में जो मैंने स्टॉक तयार किया हुआ था वो इसमें डालेंगे नाके पानी जस्ट अ स्प्लैश अच्छे तरीके से इसको भी भूने अगर आप चाहें तो आप इस स्टेज पर अप जो है वो मटन को शामिल करके भी आप ग्रेवी तयार कर सकते हैं लेकिन भिंडी का कुकिंग टाइम बहुत कम होता है तो इस लिए इस तरह की रेसिपी में मटन को पहले बॉल कर लिया जाए तो ये दोनों आपस में थोड़ी देर ही कुक हो तो ये एक साथ इसका जो है वो कुक हो जाए अब साथ में मैं हरी मिर्चे शामिल कर दूंगी थोड़ा और स्टॉप और इसको अच्छे तरीके से हम भूनेंगे और सेपरेट हो रहा है साथ ही भिंडी शामिल कर देंगे और इसको अच्छे तरीके से मसालों में भून लेंगे बिंडी भी हम पहले फ्राइ कट चुके हैं मटन हमारा अल्रेडी गल चुका है थोड़ी दे मटन भूनने के बाद इसमें हम भिंडी भी शामिल कर देंगे अब सब पहले हम एक पैन में दो से तीन खाने के चमच कुकिंग ऑयल डालेंगे और साथ में अपनी भिंडी को डालके उसको fry कर लेंगे fry करते इसलिए ताके जो है वो उसका तमाम जो इसमें लेस होती है और जो इसकी जो stickiness होती है वो खत्म हो जाए इसको अच्छे तरीके से fry कर लेंगे कम असकम 10 मिनट के लिए अब मुझे कम्प्रीट 10 मिनट हो गए है इसको fry करते हुए तो अब हम चलते हैं मटन ग्रेवी की तरफ मुझे पांच साथ मिनट हो गए है इसको भूनते हुए थोड़ा थोड़ा मैं यखनी डालती गई थी स्प्लैश और साथ ही अब आप देख सकते हैं और बीसका सेपरेट हो गया है अब जो हमने पहले भिंडी फ्राइब की थी वो इसमें शामिल कर देंगे और इसको अच्छे तरीके से मिक्स कर लेंगे इसको भी साथ थोड़ा सा भूल लेंगे बहुत ज्यादा नहीं थोड़ा सा और साथ में ये स्टॉक शामिल कर देंगे सारा शामिल मत करेगा बहुत रनी और लिक्विडी सालन नहीं करना हम लोग को और इसको अब हम थोड़ी दे के लिए दस मिनिट के लिए इसको अब हम लोग फ्लेम पे को खोने देंगे अब आप देख सकते हैं कि मैंने इसको 10 मिनिट के लिए 10 से 15 मिनिट के लिए पकने दिया है ओर जो है वो अब जितनी भिंडी थोड़ी सी कच्ची थी वो भी को खो चुकी है और मतन भी प्रॉपर इसका को को चुका है तो अब हम चलके देखते हैं अपनी रेसिपी की फाइनल लुक तो ये है हमारी रेसिपी का फाइनल लुक I hope you like my video Thank you and Allah Hafiz